ये चीज़ आपको ऑलरेडी पता होगी कि अगर आपने फैट लॉस करना है तो जितना आप खा रहे हो उससे थोड़ा सा आपको कम खाना पड़ता है, लेकिन अगर आपने मसल बिल्ड करना है तो जितना आप खा रहे हो उससे थोड़ा सा ज़्यादा खाना पड़ता है। ये आपका पहला स्टेप होता है। अगर आप ये पहला स्टेप अच्छे से परफॉर्म करते हो तो कुछ हफ्तों से लेके कुछ महीनों तक आपको रिजल्ट्स मिलते रह सकते हैं। लेकिन अगर आपको इसके अगला स्टेप, इंपॉर्टेंट स्टेप नहीं पता है तो वो रिजल्ट्स आपको मिलने बंद हो जाते हैं। वो स्टेप क्या है? वो स्टेप आपको तब समझ में आएगा जब आप Metabolic Adaptation के बारे में आपको पता होगा। Metabolic Adaptation आपकी fat loss and muscle building journey में किस तरह का असर डालता है और अगर आपको इस चीज़ की समझ नहीं है तो क्या आपका नुकसान होता है, इस वीडियो में इसके बारे में बात करेंगे। Coming up. Welcome everybody, this is Mind with Muscle. मेरा नाम है NAVJOT SINGH और ये है सिंपली अंडरस्टूड, एक ऐसी वीडियो सीरीज जहां पे हम कॉम्प्लिकेटेड फिटनेस सब्जेक्ट्स को लेके उनको सिंपल लैंग्वेज में ब्रेक डाउन करेंगे ताकि आप उन चीज़ों को समझ सको, अपने वर्कआउट में, अपनी डाइट में इन चीज़ों को अप्लाई कर सको और बेहतर रिजल्ट्स हासिल कर सको। तो अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करो एंड साथ में बेल बटन को भी प्रेस कर लेना ताकि जब नई वीडियोस हम इस सीरीज में डालें तो आपको उसका पता चल जाए। तो शुरू करते हैं। आज का वीडियो टॉपिक है Metabolic Adaptation. Metabolic Adaptation ये दो शब्दों का सिंपल सा मतलब है कि आपका metabolism और उसका अडेप्ट होना आपके वर्कआउट के प्रति, आपके डाइट के प्रति, आपके एनवायरनमेंट, लाइफस्टाइल के प्रति। ओके, सो सबसे पहले हमें समझना जरूरी है कि metabolism एक्चुअली होता क्या चीज़ है। बहुत ही सिंपल शब्दों में अगर मैं इसको समझाऊं आपको तो metabolism का मतलब है जो भी चीज़ आप खाते हो, जो भी आप खाना खाते हो, आपकी बॉडी उसको डिफरेंट केमिकल प्रोसेस से गुजार के उसको एनर्जी में कन्वर्ट करती है और उस एनर्जी को हम डिफरेंट कामों के लिए, हम सांस लेने के लिए, दिल के धड़कने के लिए, वर्कआउट के लिए, चलने फिरने, उठने बैठने के लिए जब इस्तेमाल करते हैं तो ये चीज़ है हमारा metabolism. बहुत ही सिंपल शब्दों में मैंने आपको समझाने की कोशिश की है। अब आपने ये चीज़ बहुत ज़्यादा सुनी होगी कि स्लो metabolism होता है, फास्ट metabolism होता है। स्लो metabolism का सिंपल सा मतलब है कि ये जो प्रोसेस है आपका खाना खाना, उस खाने का एनर्जी में कन्वर्ट होके यूज होना, वो प्रोसेस स्लो है। और फास्ट metabolism का सिंपल सा मतलब है कि ये प्रोसेस आपका फास्ट है। मॉडर्न जो लाइफ है, जिस तरह की हम लाइफस्टाइल जी रहे हैं, उसके कॉन्टेक्स्ट में फास्ट metabolism को बेटर माना जाता है और उसका सिंपल सा रीज़न है कि हमारे पास फूड बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में अवेलेबल है, हम जब भी जब चाहें जो भी खा सकते हैं। ऑन टॉप ऑफ दैट हमारा जो लाइफस्टाइल है वो सेडेंट्री है, तो अगर हमारा metabolism स्लो होगा, हमारे पास फूड बहुत ज़्यादा है, हम एनर्जी ज़्यादा अंदर डाल रहे हैं, लेकिन अगर उस एनर्जी को बर्न नहीं कर पा रहे हैं उतना ज़्यादा, तो होता क्या है कि हमारी बॉडी उस सरप्लस एनर्जी को जमा कर लेती है, स्टोर कर लेती है, जिसको आप बॉडी फैट कहते हो। तो इसलिए आजकल के टाइम में फास्ट metabolism का होना अच्छा माना जाता है ताकि आपको लीन रहने में, मस्कुलर रहने में हेल्प हो। अब अगर फास्ट metabolism का इतना ज़्यादा बेनिफिट है तो जाहिर सी बात है कि हम सब चाहेंगे कि हमारा metabolism थोड़ा सा फास्ट हो।
आपको जान के हैरानी होगी कि चाहे आप चाहते हो चाहे आप नहीं चाहते हो, जाने अनजाने में आप अपने इनपुट से, अपने लाइफस्टाइल, अपने डाइट, अपने वर्कआउट से या तो लगातार अपने metabolism को फास्ट कर रहे हो या फिर उसको स्लो कर रहे हो। इसका आपको पता है या नहीं पता, ये एक अलग बात है। और आपकी आदतों, लाइफस्टाइल, वर्कआउट, डाइट की वजह से आपके metabolism का स्लो होना या फिर आपके metabolism का फास्ट होना, इसको हम कहते हैं metabolism का अडेप्ट होना, यानी Metabolic Adaptation. अब दो ऐसी चीजें हैं, दो ऐसे फैक्टर्स हैं जिसके ऊपर हमारा फुल कंट्रोल है, जिनकी मदद से हम अपने metabolism को फास्ट या फिर स्लो कर सकते हैं। वो दो फैक्टर्स हैं वर्कआउट आपका, नंबर टू आपकी डाइट। सबसे पहले बात करते हैं आपके वर्कआउट्स के बारे में। वर्कआउट आप इस तरह से कर सकते हो जिससे आपका metabolism या तो फास्ट होगा या फिर स्लो होगा। किस तरह का वर्कआउट है जो कि metabolism को फास्ट करने में हेल्प करता है? रेजिस्टेंस ट्रेनिंग। जब आप जिम में जाके वजन उठाते हो, वेट ट्रेनिंग करते हो, तो आपकी बॉडी को यह सिग्नल जाता है कि हमें metabolism को फास्ट करने की जरूरत है। metabolism इससे फास्ट कैसे होगा? जब हम रेजिस्टेंस ट्रेनिंग करते हैं, जब हम वेट ट्रेनिंग करते हैं, तो हम अपने मसल को बिल्ड करते हैं, मेंटेन करते हैं, अपनी स्ट्रेंथ को बिल्ड या मेंटेन करते हैं। मसल एक ऐसा टिश्यू है जिसको बिल्ड या मेंटेन करने के लिए काफ़ी सारी कैलोरीज को खर्च करना पड़ता है बॉडी को। तो जब आपकी बॉडी को ज़्यादा caloric रिक्वायरमेंट है तो जाहिर सी बात है कि वो कैलोरीज ज़्यादा बर्न करेगी। ओके, तो कोई भी ऐसी एक्सरसाइज जो कि Muscle Building, स्ट्रेंथ बिल्डिंग को प्रमोट करती है, वो एक्सरसाइज आपके metabolism को भी बूस्ट करेगी। इसके उल्टा कोई भी ऐसी एक्सरसाइज जो कि Muscle Building को प्रमोट नहीं करती, उल्टा मसल्स को पेयर डाउन कर सकती है, जैसे कि आपका कार्डियो हो गया, एक्सेसिव कार्डियो जो होता है, आप, आप अगर हर रोज एक एक डेढ़ डेढ़ घंटा कार्डियो करते हो, या फिर पुअरली प्रोग्राम्ड सर्किट ट्रेनिंग मैंने देखी है, या फिर पुअरली प्रोग्राम्ड क्रॉसफिट टाइप जो वर्कआउट्स होते हैं, वो आपके मसल को पेयर डाउन कर सकते हैं। तो कोई भी ऐसी एक्सरसाइज जो कि आपके मसल्स को पेयर डाउन करे, मतलब आपके मसल्स को कम करे, जाहिर सी बात है कि आपकी बॉडी के पास उतना मसल नहीं है, उसकी caloric रिक्वायरमेंट धीरे धीरे करके कम होगी एंड आपका metabolism भी ओवर टाइम स्लो होगा। तो कोई भी ऐसी एक्सरसाइज जो Muscle Building को प्रमोट करती है, आपके metabolism को बूस्ट करेगी। कोई भी ऐसी एक्सरसाइज जो कि आपके मसल्स को पेयर डाउन करती है, वो आपके metabolism को डाउन करेगी, स्लो करेगी। सो इस तरह से जिस तरह का आपका वर्कआउट होगा उसी तरह से आपका metabolism भी साथ में अडेप्ट होगा। दूसरी चीज आपकी डाइट। आपकी डाइट जिस तरह से आपकी खाने पीने की आदतें हैं वो आपका metabolism स्लो या फास्ट कर सकती है। कैसे? Let's say कि आप लगातार बहुत लंबे टाइम से caloric deficit में चल रहे हो, ओके? अब आपको समझ में आएगा कि अगर आप दो तीन महीने, छह महीने लगातार कम खाते हो तो इवेंचुअली आपको रिजल्ट्स मिलना क्यों बंद होते हैं, क्योंकि आपका metabolism साथ-साथ अडेप्ट हो रहा है। जब आप अपनी बॉडी को लगातार कम खाना देते हो तो आपकी बॉडी क्या करती है, आपकी बॉडी कैलोरीज के साथ ज्यादा एफिशिएंट होने की कोशिश करती है, मतलब फ्यूल एफिशिएंट होने की कोशिश करती है। देखिए, हम इस चीज को समझने के लिए ना आपको थोड़ा सा बैक जाना पड़ेगा। जब हम जंगलों में रहते थे, ह-, हमारी जो हिस्ट्री है इंसान की जो हिस्ट्री है वो करीबन 10 लाख साल से हम इस धरती पे हैं और इन 10 लाख सालों में मेजॉरिटी ऑफ टाइम हमारा जंगलों में बीता है। और इंसान इस तरह से इवॉल्व हुआ है कि अगर आप, आपको एक दो दिन खाना नहीं भी मिलता है तो भी आपकी बॉडी सर्वाइव कर सकती है, आपके metabolism को स्लो करके कैलोरीज के साथ ज़्यादा से ज़्यादा एफिशिएंट बनने की कोशिश करके। ठीक है, तो हम इस तरह से इवॉल्व हुए हैं। कैलोरीज को अभी भी हमारी बॉडी बहुत ज़्यादा प्रेशियस चीज़ मानती है, इस बात को प्लीज़ समझिए। आपकी बॉडी को लगता है कि जो कैलोरीज खाने से आ रही हैं ये उसके सर्वाइवल के लिए बहुत ही प्रेशियस चीज़ है, इसीलिए जो बॉडी फैट आपकी आती है ना, ये भी एक सर्वाइवल मैकेनिज्म है कि आपकी बॉडी बचा के रखना चाहती है। अगर आप कैलोरीज को खर्च नहीं भी कर रहे हैं तो वो फेंकती नहीं है, उसको आपके मतलब टॉयलेट में नहीं जा रही हैं कैलोरीज, उसको भी बचा के स्टोर करके बॉडी फैट के रूप में वो रख लेती है। तो कैलोरीज हमारी बॉडी के लिए बहुत ज़्यादा प्रेशियस चीज़ है। अगर आप अपनी बॉडी को लगातार कम कैलोरीज दे रहे हो, इन अदर वर्ड्स अगर आप लगातार कम खाना खाने की कोशिश कर रहे हो, तो आपकी बॉडी जितना भी आप काम कर रहे हो, जो भी आपकी एक्टिविटी लेवल है, उसको ज़्यादा से ज़्यादा एफिशिएंट तरीके से करने की कोशिश करती है। वो कोई भी एक्टिविटी हो सकती है, वो स्विमिंग हो सकती है, किसी भी तरह का कोई कार्डियो हो सकता है, या फिर कोई भी वर्कआउट आप कर रहे हो उसको ज़्यादा से ज़्यादा एफिशिएंट तरीके से करने की कोशिश करती है। लगातार इसकी ये कोशिश रहती है। जब आपकी बॉडी लगातार इस तरह से कैलोरीज के साथ एफिशिएंट बनने की कोशिश कर रही है, क्योंकि आप उसको सिग्नल दे रहे हो कि आपके पास खाने की कमी है, तो आपकी बॉडी उस खाने को ज़्यादा से ज़्यादा एफिशिएंटली यूज़ करने की कोशिश करती है। तो आप देखते हो कि सेम अमाउंट ऑफ कैलोरीज जितना आप पहले ज़्यादा खा रहे थे, उसके बाद कम खाने के बावजूद भी आपका वेट लॉस, फैट लॉस नहीं हो रहा है। क्यों नहीं हो रहा है? क्योंकि आपकी बॉडी ने अडेप्ट कर लिया है, आपका metabolism अडेप्ट हो चुका है। सेम अमाउंट ऑफ काम अब आप कम कैलोरीज के साथ कर रहे हो, आप ज़्यादा फ्यूल एफिशिएंट हो गए हो इन अदर वर्ड्स। दूसरी तरफ डाइट की वजह से अगर आप अपने metabolism को बिल्ड करना चाहते हो, फास्ट करना चाहते हो, तो उसका तरीका क्या है? उसका तरीका है जिस तरह से आपने स्लो किया था उसके एग्जैक्ट ऑपोजिट, मतलब कि आपको थोड़ा सा सरप्लस में खाना पड़ेगा। जितना आप खा रहे हो उससे थोड़ा सा आप ज़्यादा खाते हुए, स्पेशली जब आप इस चीज़ को कंबाइन करते हो रेजिस्टेंस ट्रेनिंग के साथ, तो आप अपनी बॉडी को इंफॉर्मेशन, ये सिग्नल सेंड कर रहे हो कि हमें ज़्यादा मसल की ज़रूरत है, और उस मसल को बिल्ड करने के लिए आप कैलोरीज भी प्रोवाइड कर रहे हो। तो धीरे धीरे करके इस चीज़ को, इस काम को किया जाता है, आपका metabolism को बिल्ड किया जाता है, उसको फास्ट किया जाता है। अब इस इंफॉर्मेशन को, इस सारी इंफॉर्मेशन को आप यूज कैसे करोगे अपने फिटनेस गोल्स को अचीव करने के लिए? देखिए, metabolism आपका कोई एक फिक्स स्टेट में कभी भी नहीं होता। मैंने जैसा आपको बताया स्टार्टिंग में ही, आपका metabolism आपकी डाइट, वर्कआउट, लाइफस्टाइल के साथ हमेशा अडेप्ट हो रहा है, चेंज हो रहा है, क्योंकि हमारी बॉडी लगातार रिएक्ट कर रही है। ओके, अब जैसा मैंने आपको बताया था कि आपका caloric deficit में रहना या फिर कैलोरिक सरप्लस में रहना मसल बिल्डिंग और फैट लॉस जर्नी के लिए पहला स्टेप है। ये पहला स्टेप आपने कितने टाइम तक फॉलो करना है, तब तक फॉलो करना है जब तक आपको लगता है कि आपकी बॉडी अच्छे से रिस्पॉन्ड कर रही है। जब आपको लगे कि आपकी बॉडी ने उतने अच्छे से रिस्पॉन्स देना बंद कर दिया है तो इसका मतलब है कि आपका metabolism अब आपके अगेंस्ट काम करना उसने चालू कर दिया है। और इस चीज को आप प्रिवेंट कैसे कर सकते हो? नया स्टिमुलस देके। आपकी बॉडी के लिए नॉवेल्टी जिम में या फिर आपके किचन में नॉवेल्टी आपकी बॉडी को सबसे ज्यादा रिजल्ट्स दिलवाती है, ये बात हमेशा याद रखना। तो नॉवेल्टी आपने इंट्रोड्यूस करनी है अपनी डाइट एंड आपके वर्कआउट में। वो नॉवेल्टी क्या है? अगर आप चार हफ्ते, छह हफ्ते, आठ हफ्ते से लगातार caloric deficit में खा रहे हो और आपके metabolism ने अब उतने अच्छे से रिस्पॉन्स देना बंद कर दिया है, तो नॉवेल्टी है आपके metabolism के लिए कि आप हल्का सा सरप्लस में थोड़े टाइम के लिए खाइए। ये बहुत एक अजीब सी बात हो सकती है उन लोगों के लिए कि मैं बोल रहा हूं कि अगर आपने फैट लॉस करना है तो आप थोड़ा सा ज़्यादा खाइए। ये मेंटल हर्डल भी होती है आपके लिए, मैं समझ सकता हूं, लेकिन आपको टाइम टू टाइम ये काम करना ही पड़ेगा ताकि आपकी बॉडी को लंबे समय तक ये ना लगे कि मेरे पास कैलोरीज की कमी है, मुझे लगातार कैलोरीज के साथ एफिशिएंट होने की कोशिश करनी पड़ेगी। तो ये जो अडेप्टेशन है, आपके metabolism की अडेप्टेशन है, ये आपको हार्ड प्लेटो हिट ना करवाए, उसके लिए कुछ कुछ टाइम आपने अपने गोल के उल्टा काम करना है। अगर आपका गोल मसल बिल्ड करना है तो आप चार छह हफ्तों के लिए ज्यादा खाने के बाद दो हफ्तों के लिए, कम से कम दो हफ्तों के लिए आप डेफिसिट में खाओगे तो इससे आपके metabolism को ब्रेक मिलेगी। सेम चीज अगर आपने फैट लॉस करना है तो आप चार छह हफ्तों के लिए कम खाने के बाद दो हफ्तों के लिए थोड़ा सा ज़्यादा खाओगे तो आपके metabolism को ब्रेक मिलेगी, आपकी बॉडी को लगेगा कि मुझे लगातार कैलोरीज के साथ एफिशिएंट होने की ज़रूरत नहीं है। तो ये है आपका Metabolic Adaptation. इस तरह से आपका metabolism अडेप्ट होता है। अगर इसको आप नहीं समझते, इसीलिए आपको ये बात समझ में नहीं आती कि मैंने दो महीने बहुत अच्छे से मुझे रिजल्ट्स मिले, दो महीने के बाद मुझे अच्छे रिजल्ट्स क्यों नहीं मिल रहे हैं। इसलिए नहीं मिल रहे हैं क्योंकि आपका metabolism अब आपके गोल के अगेंस्ट काम कर रहा है और ये काम ना हो, इसको प्रिवेंट कैसे करना है ये मैंने आपको बता दिया। होप कि ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल होगी। अगर आप इस तरह के कंटेंट को अप्रिशिएट करते हो तो कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। मजे करो, stay fit, stay strong, stay badass.